लगातार बढ़ती जा रही महँगाई ने जहाँ लोगों की कमर पहले ही तोड़ रखी है, वहीं रसोई में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाले सरसों के तेल की बढ़ती कीमतों ने जनता का तेल निकाल रखा है। वहीं बात बीपीएल राशन कार्ड धारकों की करें तो हरियाणा सरकार द्वारा बीपीएल राशन कार्ड धारकों को डिपो से मिलने वाला सरसों का तेल जून महीने में ही बंद हो गया था, जिसके बाद सरकार ने यह ऐलान किया था कि बीपीएल परिवारों को दो सौ रुपये प्रति महीना दिया जाएगा, लेकिन अंबाला में बीपीएल परिवारों तक पैसा नहीं पहुँच पा रहा है, जिसके चलते लोग डिपो धारक और दफ्तरों के चक्कर लगा रहे हैं, लेकिन उनकी समस्या का कोई भी हल निकलता हुआ नजर नहीं आ रहा है। बीपीएल कार्ड धारकों ने कहा कि अभी तक उनके अकाउंट में एक बार भी सरसों के तेल के पैसे नहीं आए हैं। डिपो होल्डरों द्वारा उन्हें सिर्फ आश्वासन दिया जाता है और बाजार में सरसों का तेल दो सौ रुपये प्रति लीटर है, जिसको खरीदना उनके लिए मुश्किल है।
और डिपो से तेल मिलता था, वो बंद हो गया।
हम्म
चार महीने हो गए और कहते हैं आज आज देंगे डिपो वाला, कल देंगे, लेकिन तेल नहीं आता।
पैसे आए हैं आपके?
बैंक में नहीं, ज़ीरो है कापी।
हम्म तो क्या बोलता है डिपो वाला जब मतलब बोलते हैं आप?
और जब हम जाते हैं तो वो कहता है जी आएगा तेल, आएगा मोदी जी भेजेंगे, पर तेल नहीं आता, ना पैसे आए।
एक्चुअली पहले डिपो पे से हमें सरसों का तेल मिलता था तो सर वो भी अब सरसों का तेल भी बंद करवा दिया है मोदी जी ने। ना तेल मिल रहा है और कह रहे थे कि पैसे आएँगे आपके अकाउंट में, ना है वो पैसे आ रहे हैं। चार पाँच महीने हो गए हैं, ना तेल है ना पैसे आ रहे हैं। डिपो वाले के पास जाते हैं, वो बोलता है कि नहीं आ जाएँगे, चार पाँच दिन तक आ जाएँगे, चार पाँच महीनों के इकट्ठे आ जाएँगे। एक बार भी हमारे अब तक पैसे भी नहीं आए हैं। और एक आटा देते हैं और एक कनक मिलती है, बस वो भी कह रहे हैं कि नवंबर में कनक भी बंद हो जाएगी भी।
जी तो
तो सर इसलिए इसीलिए यही दिक्कत आ रही है अभी मोदी जी के इस उस पर थोड़ा सा उनको देखना चाहिए। अभी जो सरसों का तेल दे रहे थे कम से कम वो तो दें, वो भी बंद कर दिया है।
तो ऐसे में कितनी दिक्कत आ रही है?
बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है सर। ऐसे देखो ये प्रति लीटर एक सौ नब्बे रुपये लीटर कर दिया है सरसों का तेल। पहले हमें सिर्फ चालीस रुपये में दो लीटर तेल मिलता था।
वहीं जब खाद्य एवं आपूर्ति विभाग के अधिकारियों से बात की गई तो उन्होंने बताया कि अंबाला में लगभग उनहत्तर हजार लाभार्थी हैं, जिनमें से लगभग चौंतीस हजार लाभार्थियों के बैंक अकाउंट नंबर गलत होने के कारण उनके बैंक अकाउंट में पैसा नहीं पहुँच पा रहा है। हमने उन लोगों की लिस्ट बना ली है। डिपो होल्डरों द्वारा लोगों को यह सूचित किया जा रहा है कि जब तक वह परिवार पहचान पत्र में बैंक अकाउंट नंबर ठीक नहीं करवाते, तब तक उनके बैंक में डीबीटी नहीं आ पाएगी।
हमारे जो डिस्ट्रिक्ट अम्बाला में जितने नंबर ऑफ बेनिफिशरीज थे वो sixty nine thousand three eighty one थे।
उसमें से जिनको मस्टर्ड ऑयल की डीबीटी ढाई सौ रुपये पर मंथ जो सरकार ने शुरू किया था वो जानी थी, और हमारे पास जो लिस्ट आई है उसमें से thirty four thousand hundred and nine इनके हमें अकाउंट नंबर जो हैं वो फेल थे, तो उनके अकाउंट नंबर हमें करेक्ट करवाने हैं। इसमें से कुछ इश्यूज़ थे, जैसे अगर कभी किसी परिवार का मुखिया उसकी डेथ हो गई है तो उसका नेम चेंज करवाना है तो उसके अकाउंट में नहीं जा रहा है। कभी कभी आईएफएससी कोड में कुछ प्रॉब्लम आ गई है, इस वजह से अकाउंट में उनकी डीबीटी नहीं जा रही थी। तो हमारे पास जो thirty four thousand hundred and nine की जो लिस्ट आई है, हम उन्हें टाइम टू टाइम उन्हें रोबस्ट स्पीड में एक मिशन मोड प्रोजेक्ट की तरह सारे एफपीएस पे एक नोटिस हमने लगा दिया है कि अगर आप ये अपने अकाउंट नंबर नहीं करेक्ट करवाएंगे तो आपके जो बैंक अकाउंट में डीबीटी नहीं आ पाएगी। तो एफपीएस भी लगातार जैसे जैसे उनके पास बेनिफिशरीज आते हैं वो उनको गाइड करते हैं कि हमारे जो सिविल सर्व जो सीएससीज होते हैं, ऑपरेटर्स होते हैं, जो बैंकिंग करस्पॉन्डेंट्स होते हैं, उनके थ्रू वो मेरा परिवार पोर्टल पे लॉगिन करके ओटीपी डाल के जो भी चीज़ें हैं डिटेल्स वगैरह वो अपडेट करवाने। इसके लिए हमने अपने स्टाफ को भी टाइम टू टाइम एकदम हम गाइडलाइंस भी देते आ रहे हैं, उनको इंस्ट्रक्ट भी कर रहे हैं हम।